नमस्कार, you are watching AtoZ study point. If you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. vigyan ki duniya, vigyan ki duniya.
हेलो नमस्कार बच्चों, आप सबका स्वागत है आपका प्यारा channel AtoZ study point पर। आज हम आपको नए टॉपिक लेकर आए हुए हैं कि बिना घड़ी के पुराने ज़माने के लोग समय कैसे बताते थे। आप सोच सकते हैं कि अभी आप तो घड़ी को देखते हैं तब तो समय का पता लगाते हैं ना कि कितना समय बजा, अभी बारह बजा, अभी दो बजा या तीन बजा। तो पुराने ज़माने के लोग जो थे वे समय का अंदाज कैसे लगाते थे, तो आज हम आपको उसी का शेयर हम कर रहे हैं, कहानी की शुरुआत कर रहे हैं और किस तरह से वो समय का पता लगाते हैं और लगाते थे। तो चलिए, ये video काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी तुरंत सब्सक्राइब कर लें और bell icon को ऑन कर लें, क्योंकि मैं आपको प्रत्येक दिन नए नए सोचते हुए कि आज कौन से टॉपिक दिया जाए, किस तरह कहानी को दिया जाए जो आपके लिए उपयोगी हो। तो आज हम विज्ञान से ये क्वेश्चन लेकर आए हुए हैं कि प्रकाश और छाया किस तरह से एक दूसरे पर निर्भर करती है और समय मनुष्य उसको किस तरह से उसको कन्वर्ट करके समय का सदुपयोग करता है। आइए देखते हैं। कहता कि बिना घड़ी के पुराने ज़माने के लोग समय कैसे बताते थे, तो उसी के बारे में हम जान रहे हैं। कहता है पुराने ज़माने में आज की तरह घड़ी नहीं थी। जिस तरह आज आप लोग घर में देख रहे हैं ना घड़ी है, मोबाइल में भी घड़ी है, तो पुराने ज़माने में आज घड़ी नहीं थी इस तरह का। तब लोग समय कैसे बताते थे, तो समय बताने के लिए उसके पास क्या साधन था, तो उसी के बारे में जान रहे हैं। क्या उन दिनों उनको समय जानने की ज़रूरत नहीं पड़ती होगी? हाँ पड़ती होगी। वही कर आप सोचिए क्या करना होता है। उन दिनों भी लोगों को समय जानने की ज़रूरत होती थी जैसे आज लोगों को होती है। जिस तरह अभी हम लोग कहते हैं कितना बजा, दस बजा तो स्कूल जाना है, तो उस तरह भी लोग उस समय काम करते थे और अंदाज़ा लगाते थे कि कितना बजा, कैसे बजा, और वो भी परफेक्ट बताते थे। आइए देखते हैं। घड़ी के आविष्कार के पहले भी लोग घड़ी घंटा जानने के लिए कई तरह की युक्तियां का सहारा लेते थे। ये युक्तियां हैं धूप घड़ी, बालू घड़ी और जल घड़ी। पुराने ज़माने के लोग ये तीन घड़ी का इस्तेमाल करते थे और इसी से जीविकोपार्जन करते थे और अपना काम समय पर करते थे। तो पुराने ज़माने में लोग रस्सी जलाकर भी समय का ज्ञान कर लेते थे। यानी पुराने ज़माने में लोग देखिए कितना होशियार था कि लोग रस्सी को जला दिया और समय का ज्ञान कर लेता है कि कितने देर में ये रस्सी जलेगी, वो उसको अंदाज था और उसी अंदाज से वो काम को भी करता था। आइए देखते हैं, यहाँ पर कुछ चित्र दिखाई दे रहा है। ये बहुत ही अच्छी चित्र है। मैं आपको बहुत ढूंढते हुए आपके साथ ये video को हम शेयर कर रहे हैं, तो आप देखें। video को अच्छा लगेगा तो लाइक अवश्य करेंगे, अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब अवश्य करेंगे।
क्या कहता है, विश्व की सबसे बड़ी धूप घड़ी, इसे सत्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में जयपुर के महाराजा सवाई जय सिंह ने बनवाया था। इसका नाम बृहत सम्राट यंत्र था। आपको कंपटीशन में ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि विश्व की सबसे बड़ी धूप घड़ी का निर्माण कब हुआ था, तो सत्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में हुआ था। और कौन बनवाया था, तो महाराजा सवाई जय सिंह ने बनवाया था। यही इसका नाम था। इसका नाम बृहत सम्राट यंत्र भी रखा गया है। अब देख रहे हैं यहाँ पर क्या है आपके धूप घड़ी। आपको बताए धूप घड़ी क्या कहता है, कई सदियों तक लोग धूप घड़ियों के सहारे समय जानते रहे, बताते रहे और बीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में यांत्रिक घड़ी का आविष्कार हुआ। यानी यांत्रिक घड़ी का आविष्कार कब हुआ, क्वेश्चन आपका पूछेगा तो याद रखेंगे बीसवीं शताब्दी में यांत्रिक घड़ी का आविष्कार हुआ। बाद में इलेक्ट्रॉनिक घड़ी बनी और उसके बाद क्या कहता है, ये तो पहले यांत्रिक घड़ी हुआ, उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक घड़ी बना, उसके बाद धूप घड़ी सूर्य की रोशनी धूप परछाई छाया की गति से समय को बताती थी। यानी धूप घड़ी जो होता है वो धूप और छाया से मिलकर वो समय को बताता था। ये तो बहुत विचित्र वाली कहानी है, ये कैसे होता है, चलिए देखते हैं। पृथ्वी की गति के कारण सूर्य की किरणों की दिशाएं और परछाइयां दिन चढ़ने और उतरने के साथ बदलती रहती है। यही इसमें बताया जा रहा है कि जैसे वो चढ़ते हैं जैसे उतरते हैं उसी तरह उसका भी वो घूर्णन गति को पूरा करता है। आइए देखते हैं। कहता है धूप घड़ी को सही समय बताने के लिए उचित स्थान में स्थापित किया जाता है और विषुवत रेखा पर धूप घड़ी कभी सही समय नहीं बता सकती है। कहता है कि विषुवत रेखा पर धूप घड़ी कभी भी समय सही, सही ढंग से नहीं बता सकती है। इस रेखा से कुछ उत्तर या दक्षिण धूप घड़ी सही समय बताती है। यानी धूप घड़ी का काम उत्तर दक्षिण दिशा के लिए वो काम करती है। ये देखिए धूप घड़ी तुम भी बना सकते हो। ये कहता है किस तरह बना सकते हैं, तो आप अपना घर में प्रैक्टिकल करेंगे बच्चों, ध्यान रहे। और यही आपकी धूप घड़ी है, किस तरह काम करता है, ये आपकी धूप घड़ी है। पेंसिल लगा दिया, छाया कहाँ पर हुआ, तो ये देखिए यही बताया कितना बजा आपका, पाँच छः चार तीन दो एक कितना बजा, यही आपको समय के लिए बता देता है। तो याद रखें कि धूप घड़ी इसी तरह बनाया जाता है। उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ में आ रहा है। उसके बाद चलिए आपको दिखा रहे हैं कि बालू Ghari Kiya hai. आप जो ये देख रहे हैं ये है आपका बालू घड़ी है कि बगल के चित्र में ये जो दिया है ना, ये बालू घड़ी है। ये कहता है कांच की बनी या बालू घड़ी या रेत घड़ी भी कहते हैं इसको। इस घड़ी के ऊपरी भाग से महीन बालू को नीचे गिरने में एक निश्चित समय लगता है और यदि ऊपरी भाग से निचले भाग में बालू को गिरने में एक घंटा लगता है तो हर घंटे के बाद उस बालू घड़ी को उलट कर रखना होगा और यह उल्टा उलटना पुलटना एक झमेले का काम हो गया। और लेकिन उन दिनों जब यांत्रिक घड़ी नहीं थी तब बालू घड़ी बड़े काम की युक्ति थी और इसी से समय जानने के लिए किया जाता था। ये देखिए, ये आपका चित्र क्या है, ये बालू घड़ी का चित्र है। आइए उसके बाद बताते हैं आपको जल घड़ी के बारे में। अब आपको लेके आए हुए हैं जल घड़ी। तो पुराने ज़माने में लोग जल घड़ी से भी समय का पता लगाते थे। याद रखिएगा, घड़ी कितने प्रकार के होते हैं उसी घड़ी के बारे में बता रहे हैं। मिट्टी के घड़े के महीन छेद से नियमित रूप से पानी बूंद बूंद कर गिरता है और यदि घड़े का पूरा पानी एक घंटे में गिरता है तो हर घंटे में उसमें पानी भरना होगा। यह इसका सिस्टम को बता रहा है। उसके बाद क्या कहता है, यह युक्ति भी कम झमेले वाली नहीं है, लेकिन लोग समय जानने के लिए क्या करते थे, इसका भी उपयोग करते थे। अब क्या कहता है, देखें कि बाद में इस जल घड़ी में सुधार हुआ और इस युक्ति को कुछ यांत्रिक रूप भी दिया गया। और अगले पृष्ठ की जल घड़ी को देखेंगे ये कौन सी घड़ी है ये भी देखेंगे। ये जो आप देख रहे हैं ये आपकी जल घड़ी है। तो देखें बहुत ही अच्छी है, बहुत ही कष्ट करके हम अभी खोजे ढूंढे निकाले कि आपके साथ भी शेयर करना चाहिए। तो देखें इसी तरह की घड़ी होती है। बच्चों ध्यान दें, जितनी आप विज्ञान को पढ़ेंगे उतना आप वैज्ञानिक भी बनेंगे, इसलिए मन लगा कर पढ़ेंगे। थोड़ा सा खेलिएगा लेकिन पढ़ के आप वैज्ञानिक जरूर बनिएगा, ये मेरा पूर्ण विश्वास है। आइए उसके बाद चलते हैं, जलती हुई रस्सी वाली घड़ी कैसी होती है। अब हम देखते हैं चौथी घड़ी कौन सी है, जलती रस्सी वाली घड़ी। बताइए, ये तो बड़ी कमाल की चीज़ है ना कि जलती रस्सी वाली कहीं घड़ी होती है। हाँ बच्चे, होता है दोस्तों, होता है। इस बात को चलिए जानते हैं, इसीलिए तो आपको हम आपके साथ ये कहानी को पेश कर रहे हैं। रस्सी में बराबर दूरी पर गांठें लगा दी जाती है और ताकि रस्सी को एक गांठ से दूसरी गांठ तक जलने में एक समय समान लगे और समय जानने की यह युक्ति पुराने ज़माने में प्रचलित थी। तो उम्मीद है आपको ये video काफ़ी अच्छा लगा होगा। चलिए विभिन्न प्रकार की घड़ी के बारे में हम बताए आपको, तो उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा कि घड़ी कितने प्रकार के होते हैं। तो आज हम चार प्रकार की घड़ी के बारे में बताए हैं। अगर आप और कुछ जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट अवश्य करेंगे। video को अंत तक देखें। आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching my video.
Thank you for watching my video. Please like, share, comment and subscribe.